जून महीने में मेष राशि के जातकों के लिए जो चतुर्थ भाव में शुक्र मंगल की युति बनी हुई है, ये एसेट्स पर और लाइबिलिटीज़ पर कुछ ऐसे एक्सपेंसेस लेकर आ सकती है जिनसे प्रोएक्टिव होकर बचा जा सकता है। वाहन हो, घर हो, इसके अलावा कोई और अन्य वस्तु विशेष हो, आप रेगुलर उनको चेक करवाते हुए रहिएगा, जिससे आय, आकस्मिक खर्च या फिर उस वस्तु में खराबी आ जाने पर जो एक्सपेंसेस निकल कर आते हैं उनसे बचा जा सकता है। क्योंकि चतुर्थ भाव में मंगल नीचस्थ स्थितियों में है, एक तरह से राशि भाव के अधिपति पूरे ही महीने यहाँ चतुर्थ भावस्थ रहेंगे। वहीं गुरु राहु की जो युति भी यहाँ प्रथम भावस्थ क्रम में बनी हुई है। डिसीजंस में जो कंफ्यूजन निकल कर आते हैं वो यहाँ सत्रह जून तक हावी रह सकते हैं, इससे भी संभलिएगा। इन सारे विषयों की वृहद चर्चा हम आपके समक्ष इस मासिक राशिफल के माध्यम से रखेंगे। चर्चा मेष राशि के जातकों के लिए। तो यहाँ गुरु राहु का चांडाल दोष बना हुआ, द्वितीय भावस्थ बुध रहने वाले होंगे। इनकी स्थितियाँ सात से चौबीस जून तक एक तरह से सेकंड हाउस में रहेंगी। वहीं सूर्यदेव पंद्रह जून से पराक्रम प्रवेश करेंगे। शुक्र मंगल की युति फोर्थ हाउस में बनी हुई है, पूरे महीने दोनों ही व्यवस्थाएं यहीं। राहु प्रथम में तो सप्तम में केतु, वहीं शनिदेव की जो स्थितियां हैं वो सत्रह जून दो हज़ार तेईस के बाद एक बड़े परिवर्तन की ओर होंगी। महान्यायाधिपति सूर्यपुत्र शनिदेव वक्री हो जाएंगे, एक तरह से इनको चेष्टा बल प्राप्त रहेगा। प्रमुख ताराग्रह चेष्टा बल के साथ रहेंगे। शुरुआत करते हैं प्रथम भाव के साथ। ये वैसे तो गुरु और राहु प्रथम भाव में है। गुरु की स्थितियां यहाँ अच्छी है, परंतु चांडाल दोष में आते ही जो जानकारियां हैं, जो एक्सपीरियंस है, उसके साथ में व्यक्ति कंफ्यूज होने लगता है और डर के घेरे आने लगते हैं। वहीं जो फर्स्ट हाउस की लॉर्डशिप है वो फोर्थ हाउस में है और एक तरह से नीचस्थ स्थितियों के साथ में भी है। इसी वजह से ओवर कॉन्फिडेंस या बिल्कुल कॉन्फिडेंस की कमी, ये दो अवस्थाएं बारंबार सामने प्रतिध्वनित होती है, उनसे इस महीने संभलना होगा। आप आईटी फील्ड स्पेसिफिक के साथ में जुड़े हुए हैं और किसी भी चेंज की ओर जा रहे हैं, उन महानुभावों से निवेदन है कि आप जब तक क्लैरिटी नहीं ले लें, ल्यूक्रेटिव ऑफर आया है ठीक है, परंतु स्टेबिलिटी कैसे रहेगी? कोई भी अवसर है छः सात महीने के साथ वहाँ लगने लगता है कि दुविधाओं में आ गए, तो वो ठीक नहीं। मालूम है कि यहाँ स्थायित्व रहेगा, भले ही पैकेज थोड़ा सा कम है, गेन तो हो रहा है, जाया जा सकता है। ऐसी ही अवस्थाओं में खुद को आगे बढ़ाइएगा। वहीं व्यापारिक जीवन में यहाँ एसेट क्रिएशन के साथ में जुड़ा हुआ कोई भी मेजर डिसीजन आप लेना चाहते हैं, एक रेंटल प्रॉपर्टी के साथ में आपका कामकाज चल रहा है, अब खुद की एसेट की ओर जाना चाहते हैं, जब तक आप अपने फाइनेंसेस को लेकर क्लियर नहीं हो तब तक आगे बढ़ने से बचें। जो एग्जिस्टिंग वर्किंग पोजीशंस चल रही है वहाँ पर भी लोग आपको आकर गफलत दे सकते हैं। इस महीने ऐसी अवस्थाओं से भी संभलिएगा क्योंकि गुरु राहु साथ में है।
केमिकल संबंधी कामकाज, एजुकेशन को रिलेट करते हुए किसी भी फ्रेम में, और वहीं बिजनेस में जो महानुभाव एक्सपांशन की ओर जा रहे हैं, ऐसी अवस्थाओं में आप 1 से 17 जून तक निर्णय में धीमापन बरतिएगा। वजह यह है कि 17 जून के बाद शनिदेव जब चेष्टा बली हो जाएंगे, वक्री हो जाएंगे, तो एक तरह से कर्म और लाभ के अधिपति का प्रथम भाव को देखना यहाँ एक पॉजिटिव इंडिकेशन लेकर आता है। वही चर्चा द्वितीय भाव की। अब यहाँ आप पाएंगे कि बुध के साथ में कोई भी मेजर रिफ्लेक्शन तो नहीं जुड़ा हुआ है, परंतु बुध जब भी सेकंड हाउस में होते हैं और शुक्र राशि स्थान में होते हैं तो व्यक्ति के कम्युनिकेशन की कन्विंसिंग अप्रोच देखते ही बनती है। जो ये सेवेंथ ऑफ जून 2023 से ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून 2023 तक का टाइम रहेगा, ये 17 से 18 दिनों का अंतराल आपके कम्युनिकेशन में एक अलग कन्विंसिंग अप्रोच लेकर आ रहा है। और वहीं पर जो पारिवारिक जनों के साथ में संवाद कौशल है वो बनाकर रखिएगा। जहां कम्युनिकेशन में गैप आया वहां आपको अलग फितरत का व्यक्ति समझ लिया गया। ऐसी अवस्थाओं से संभलें। पारिवारिक समारोह आदि हैं तो वहाँ पर भी अपनी शिरकत देना और वहाँ मौजूद रहना ये आवश्यक रहेगा। तो वहीं जो फाइनेंसेस की हम बात करते हैं, दो महत्वपूर्ण बातें हैं। धनेश होकर शुक्र की स्थितियाँ यहाँ चतुर्थ भाव में है। शुक्र व्यक्ति को मटेरियलिस्टिक लग्जरी की ओर लेकर जाते हैं, चकाचौंध की ओर लेकर जाते हैं। यहाँ धनागमन है क्योंकि शुक्र पुनः आजीविका भाव को देख रहे हैं, मित्र राशि स्थान को देख रहे हैं। बुध भी व्यक्ति को फाइनेंसेस के साथ में महारत देने वाले होते हैं, परंतु क्लैरिटी ये रखें कि यहाँ अत्यधिक खर्चों से बचें। जो महानुभाव फाइनेंस संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं उनके लिए इस समय को विशेष कहा जा सकता है और अद्भुत स्थितियों को निर्मित करता हुआ कहा जा सकता है। बैंकिंग हो गया, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो गए, आप कमीशन संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े व्यक्ति विशेष हैं, रेंटल प्रॉपर्टीज़ के साथ में आपका इनकम सोर्स चलता है, वहाँ लंबे समय से एग्रीमेंट्स को आप चेंज करवाने की ओर जा रहे हैं। ऐसी सारी ही संभावनाएं आपके लिए एक अलग लेवल को एस्टेब्लिश कर रही है। और रुपए पैसे की आवक में तेज़ी है तो वहीं फैसिनेशंस के साथ जावक में भी तेज़ी हो सकती है। उससे कैसे संभलेंगे, ये विचारवान अवस्था स्वयं के भीतर तक आप रख कर चलिएगा। चर्चा पराक्रम भाव की। अब यहाँ सूर्यदेव की स्थितियाँ जो पराक्रम प्रवेश करेंगे 15 जून 2023 के बाद से, जब भी सूर्यदेव थर्ड हाउस की पोजीशन में आते हैं तो जो महानुभाव किसी भी प्रपोर्शन में इनएक्टिव हैं उनके लिए एक्टिव होने के बेस नज़र आते हैं। आपने 6 महीने 7 महीने पहले उदाहरण के तौर पर किसी व्यापार की शुरुआत की थी, अभी तक तो ब्रेक इवन भी नहीं आ पाया है, फुटफॉल भी नहीं हो पाया है। सूर्यदेव की ऐसी स्थितियां व्यक्ति के लिए तीव्र आकर्षण लेकर आती है। व्यक्ति छोटे-छोटे परिवर्तन के माध्यम से अपने जीवन की रंगत और स्वरूप को बदलने वाला होता है। तो वहीं पर नौकरी पेशा जीवन में छटपटाहट थी लंबे समय से कि परिवर्तन की ओर जाना है, भले ही कॉम्प्रोमाइज़ भी मिले, जाएंगे हम, अब रुकने वाले नहीं हैं हम। ऐसी अवस्थाएं सूर्यदेव के आधार पर तथा पराक्रमेश जो बुध द्वितीय भावस्थ क्रम में है उस आधार पर नजर आती है। भले ही बुध स्वयं से द्वादश हो, परंतु यहाँ तीव्रता बढ़ती चली जाती है। और आप देखिएगा कि जो 24 जून के बाद बुधादित्य बनने वाला होगा, वहां से भी आपके पराक्रम में वृद्धि रहेगी। आप ह्यूमन रिसोर्सेज के साथ जुड़े हुए हैं, सोलर संबंधी कामकाज के साथ जुड़े हुए हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल फील्ड या फिर आप मैनेजमेंट की किसी भी बड़ी डेजिग्नेशन के साथ में हैं, जिम्मेदारियों का मिलना, आर्थिक प्रवाह का जुड़ना और वहीं से व्यक्ति का भावी भविष्य को एक अलग सिरे से विजुअलाइज करते चले जाना, ये सारी अवस्थाएं यहाँ आपके समक्ष है। कुल जमाजोड़ सक्रियता के भरसक आधार हैं, परंतु संबंधों को यहाँ पर बहुत अच्छे से संभालिएगा। उसमें भी जो दोस्त अड़िग खड़े रहे हैं हमारे विपरीत समय में, संघर्षों के समय में, उनको पूरा ही आदर मान देने की जरूरत रहेगी। अपनत्व की परिभाषाएं अलग है, सम्मान की परिभाषाएं बिल्कुल अलग है। जहां अपनत्व है वहां पर भी सम्मान भरपूर हो सकता है। जब ये मूल मंत्र व्यक्ति स्थापित करता है तो वो कहीं पर भी भटकने वाला नहीं होता। चतुर्थ की चर्चा करें तो यह मटेरियलिस्टिक लग्जरी आपके लिए बढ़ने वाली होगी। भूमि संबंधित कामकाज में किसी भी निर्णय में एब्रप्ट मेजर्स लेकर चलने से बचिएगा, ये नम्र निवेदन करना चाहेंगे। माता के स्वास्थ्य को लेकर जो लंबे समय से पशुपेश बनी हुई थी, वहाँ पर भी अब आपके लिए एक इनिशियल रिलीफ और रिलैक्सेशन निकल कर आ सकता है, परंतु घबराहटों के घेरे ज़रूर हैं। प्रॉपर बेस के मेडिकेशन के साथ में ज़रूर चलें, जिससे कि उनके स्वास्थ्य में और अधिक लाभ की स्थितियाँ और अवस्था प्रतिध्वनित होती चली जाए। फोर्थ हाउस के साथ में एक इम्पॉर्टेंट नोट ये भी है कि आप यहाँ पर जो हृदय संबंधी रोगों की अवस्था होती है, उससे जो लंबे समय से जूझ रहे थे, वहाँ अब आपको रिलीफ मिल सकती है। हालांकि 15 जुलाई के बाद की बात अलग है, हम जून की चर्चा कर रहे हैं तो जून में रिलीफ है, ये एक महत्वपूर्ण स्थिति। आप यहाँ सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में है, इंटीरियर डिज़ाइन संबंधी कामकाज में है, वहाँ आपकी आभा चमक दमक देखते ही बनती है। वाहन संबंधी कामकाज में इस महीने बड़े निर्णय से थोड़ा सा रुक कर चलने का प्रयत्न आप जरूर कीजिएगा। पंचम की चर्चा करें तो पंचम के अधिपति पराक्रम भाव में शुरुआत में द्वितीय और उसके बाद पराक्रम में रहेंगे। 4 10 और 3 11 का संबंध बनेगा। इसी वजह से विद्यार्थी वर्ग यहाँ अपनी वाकपटुता एवं शैली में एक अलग आभा देखेंगे, अलग तेज को देखने वाले होंगे और वहीं पर आपकी क्षमताओं में वृद्धि है। क्षमताएं जब भी व्यक्तिगत पुरुषार्थ के साथ में जुड़ती है तो उस महीने को सफल सिद्धक आधार के रूप में देखा जाता है। उसमें भी जो दूसरा पखवाड़ा है 15 से 30 जून तक आपकी तेजी देखते ही बनती है। स्टॉक मार्केट में, इन्वेस्टमेंट में जितना प्रिसाइज कैलकुलेटिव आप रहेंगे उतना आपके लिए यहाँ पर बेहतर। और वहीं किसी भी रिलेशन में आप चल रहे हैं, किसी भी सिरे की जल्दबाजी रखने से बचें। संतान पक्ष के साथ जो वैचारिक गतिरोध यहाँ लंबे समय से थे वो बढ़ने नहीं पाए, ये भी पूरा पूरा ख्याल रखने की ज़रूरत आपके लिए रहेगी। इन्वेस्टमेंट्स में रोटेशन को लेकर आना है तो वहाँ पर प्रभावी स्थितियाँ आपके लिए बहुत गहराई से मौजूद हैं, उसमें चिंताओं के सिरे और सरोकार बिल्कुल भी नहीं है। विद्यार्थी वर्ग यहाँ पुनः हायर एजुकेशन की ओर जाना चाहते हैं या फिर किसी भी स्टार्टअप आदि की ओर जाना चाहते हैं, इस महीने को आपके लिए एक अलग सकारात्मक रूप में देखा जा सकता है। सिक्स्थ हाउस की बात करें तो षष्ठेश होकर बुध द्वितीय भावस्थ क्रम के साथ में है और शुक्र राशि स्थान में है। इसी वजह से यहाँ जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि फाइनेंस संबंधी कामकाज में बेटरमेंट, जो बर्डन्स बने हुए थे उनके कम करने के रास्ते बनते चले जाना, शत्रु पक्ष जो लंबे समय से हावी था वहाँ पर अभी तक आप संभल कर चलने का पूरा पूरा प्रयत्न करते चले जाइएगा। हालांकि एक विशेष बात यह भी है कि जो यहाँ स्वास्थ्य संबंधी स्थितियाँ हैं उसमें गले से संबंधित यानी थ्रोट इन्फेक्शन को रिलेट करते हुए प्रॉब्लम, थायराइड से संबंधित कोई भी परेशानी है, बहुत ज़्यादा संभलें। त्वचा से संबंधित जो भी रोग एवं विकार होते हैं 15 से 30 जून के मध्य वो भी हावी रह सकते हैं, संभलिएगा। सप्तम की चर्चा करें तो केतु इंस्टेंट अटैचमेंट और डिटैचमेंट की डेफिनेशंस को यहाँ पर रिजेंबल करते हैं। इसी वजह से गृहस्थ पक्ष के साथ में जो अपनापन एवं जुड़ाव बना हुआ है वो कई बार प्रोफेशनल लाइफ के साथ में दुविधाएं भी देने वाला हो जाता है। हम अपने कामकाज के प्रति भी पूर्णतया समर्पित रहने वाले हों और कई बार छोटी-छोटी बातें डिटैचमेंट भी लेकर आ जाती है कि नहीं, ये व्यक्ति जीवन में जुड़ा है परंतु हम पूरे तरीके से कंपेटिबिलिटी को महसूस नहीं कर रहे हैं। इन गफलतों से मुक्त रहिएगा। तो वहीं पर जो सप्तमेश शुक्र है वो चतुर्थ भाव में है, इसी वजह से गृहस्थ पक्ष की ओर से कुछ आकस्मिक खर्चों का आवेदन आपके सामने आ सकता है। कई बार उनके साथ जुड़ने की ज़रूरत होती है, परंतु अपने लिमिट को भी डिसाइड करके रखें। गुरु की स्थितियां व्यापारिक जीवन में आपको संवेदनशील बना रही है, धैर्य के साथ में आगे बढ़ा रही है। जहां शुक्र खर्चों के प्रति व्यक्ति का आह्वान बढ़ाते हैं, वहीं देवगुरु बृहस्पति कहते हैं कि आवश्यकता है क्या, अभी रुका जा सकता है तो हम रुकेंगे। इसी वजह से अपने भीतर के तर्क को कंस्ट्रक्टिव अप्रोच दीजिएगा। जहां श्वासों की तेजी के साथ में लगातार महत्वाकांक्षाएं आती है, वही व्यक्ति स्वयं को रोकने का प्रयत्न करे तो अपनी स्थिरता को समझ पाता है। बिजनेस पार्टनरशिप के लिहाज ये महीना बड़े निर्णय के हिसाब से ठीक बिल्कुल भी नहीं। चर्चा अष्टम की। अष्टमेश होकर मंगल यहाँ चतुर्थ भावस्थ क्रम में नीचस्थ स्थितियों के साथ में रहने वाले होंगे। इसी वजह से ये स्पेसिफिक क्लैरिटी आपके समक्ष हम रखना चाहेंगे कि यहाँ भूगर्भीय व्यवस्थाओं का अध्ययन, माइनिंग संबंधी कामकाज में या कोई भी ऐसा कार्य जो ज़मीन के साथ में जुड़ा हुआ होता है जहाँ से हमको कामकाज बढ़ाना होता है, भले ही एग्रीकल्चर में हो, इस महीने बहुत अधिक रुक कर चलने की आपको आवश्यकता है। जल्दबाजी पालने से बचिएगा। वहीं विदेश संबंधी कार्यों में इतनी बेहतरी नहीं, हालांकि शनिदेव की दृष्टि जो यहाँ अष्टम भाव पर रहेगी, आपके लिए लॉन्गर टर्म के प्रोसेस में जो भी डिफ़िकल्टीज आ सकती थी वो अभी सामने आई, उसका सॉल्यूशन हुआ और हम फ्लॉलेस अप्रोच में चलते चले गए। ये व्यवस्थित आभा आपके समक्ष पूर्णतया अष्टम भाव के साथ में नज़र आने वाली हो जाती है। तो वहीं पर यहाँ जो भी महानुभाव एकांत के साथ में अपने मेडिटेशन के प्रोसेस को बढ़ा रहे हैं, उनके लिए अष्टम और नवम का कॉम्बिनेशन बहुत बेहतर है। नवम की चर्चा करें तो आप ये पाएंगे कि भाग्य भाव, उच्च शिक्षा भाव और तृतीय त्रिकोण के अधिपति प्रथम त्रिकोण में है। देवगुरु बृहस्पति भले ही चांडाल दोष में हो, परंतु तीनों त्रिकोणों पर इनका अद्भुत प्रभाव है। इसी वजह से हायर एजुकेशन में डिसीजंस लेने हैं, उसमें बहुत ज़्यादा रुकने से बचें। ये भी याद रखें कि यहाँ भाग्य का सहयोग संशय के साथ में है। कोई व्यक्ति आपको कह रहा है हमारे साथ में जुड़ जाइए, उसके साथ पुराने अनुभव रहे हैं, गुरु राहु साथ में है, अब व्यक्ति विश्वास कैसे कर ले अचानक? वहां पर खुद को पास्ट एक्सपीरियंसेस के साथ में जोड़ना, क्या विजुअलाइज कर रहे हैं, कितना रिस्क कैलकुलेटिव रह सकते हैं, उस ओर जाना। अगर परिवार का कोई सदस्य कह रहा है हमारे साथ रुपया पैसा लगा दो और कामकाज की शुरुआत करते हैं, उसके पास में अनुभव भी है, ऊर्जा भी, हमारे साथ संबंध भी है, परंतु अभी वो संघर्षशील है, तो अब मन कंफ्यूजन में है, वहाँ खुद को आप संभालें। हालांकि मन के भीतर का जो चिंतन है वो और अधिक बढ़ता चला जाएगा, क्योंकि सूर्यदेव की दृष्टि पंचमेश होकर पराक्रम से पुनः उच्च शिक्षा भाव पर रहेगी। ये जो कॉम्बिनेशन है, यदि आप किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के साथ में है, तब भी यहाँ रिस्क कैलकुलेटिव बेस में खुद को बढ़ाया जा सकता है। ले ऑफ जैसे कई बार चिंताएं सताती है और व्यक्ति का भाग्य का सहयोग उस तरह से होता है कि वो चिंताएं दरमूल सिद्ध होती है। ये महीना कुछ ऐसा ही है। वहीं टेंथ हाउस की यदि हम बात करते हैं, दशमेश लाभ में लाभ की स्थितियों के साथ में निरंतर वृद्धि, वहीं जो आपकी इच्छा शक्ति है उसका प्रभाव देखते ही बनता है। स्वभावगत स्तर पर आप यहाँ पर मृदुभाषिता बनाकर रखिएगा। ये भी याद रखें कि कामकाज में इंस्टेंट कंक्लूजन्स की ओर पहुंचने से बचें। उस एक अवस्था से स्वयं को संभालने की आवश्यकता बारंबार। और वहीं ये भी याद रखें कि पिता के साथ अब यहाँ संबंधों में तारतम्य देखते ही बनता है। कामकाज में उनके साथ एक उजास बनी हुई है। किसी भी चेंज में एक्सेप्टेबिलिटी बनाकर रखिएगा, उसका बेनिफिट आपको अक्षरशः स्तर पर मिलता चला जाएगा। वहीं बढ़ते हैं लाभ भाव की ओर। लाभेश होकर शनिदेव लाभ भावस्थ कर्म के साथ में जुड़े हुए हैं, इसी वजह से आपके लिए सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि है। वहीं इंट्यूशन का पॉजिटिव बेस आपके साथ में बना रहेगा। कोर्ट कचहरी संबंधित किसी भी कामकाज यानी वकालत संबंधी क्षेत्र के साथ में आपका जुड़ाव है, जहां से आपकी आजीविका चलती है, वहां पर लाभ भावस्थ शनिदेव आपको एक अलग ताकत एवं आभा देते चले जा रहे हैं। रुकावट दूर दूर तक भी नहीं, तो वहीं पर अपने मन के भीतर जो पशुपेश लंबे समय से चल रही थी उससे हटकर आप आगे बढ़ने का प्रयत्न करते चले जाइएगा।
वहीं ये भी याद रखें कि यहाँ जिस जिस कामकाज में आप हैं वहाँ पूरी ही ऊर्जा के साथ में रहे, भले ही एक्सपांशन उस लेवल पर नहीं हो पाए प्रयासों के बाद भी, परंतु हम अपनी स्थितियों को वहाँ लगातार मौजूद करवा के चलें, ये प्रयत्न करें। द्वादश की यदि बात करते हैं तो द्वादश के अधिपति प्रथम में रहेंगे, इसी वजह से आपकी ऊर्जा देखते ही बनती है और वहीं पर खर्चों पर नियंत्रण की जो स्थितियाँ होती है वो आपके लिए पूर्णतया यहाँ पर काबिज रह सकती है। हालांकि ये बात ज़रूर है कि जो विदेश संबंधी आधार के साथ में यदि आप एजुकेशन को बढ़ाना चाहते हैं वहाँ पर पॉजिटिव रिफ्लेक्शंस रहने वाले होंगे। और इसी के साथ में आप ये भी याद रखिएगा कि जो भी कामकाज यहाँ कमीशन संबंधी स्थितियों में होते हैं, जल्दबाजी में किसी भी व्यक्ति विशेष के साथ निर्णय लेने से बचें। कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात में उलझे हुए थे, यहाँ जो मन के भीतर की उग्रता है, एग्रेसिवनेस है, गुरु राहु के साथ होने से निकल कर आ जाती है, उससे भी खुद को यहाँ बचाने की ज़रूरत रहेगी। तो ये था मेष राशि के जातकों के लिए जून 2023 का मासिक राशिफल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होने का प्रयत्न करते चले जाएंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।